आज हम बना रहे हैं matar paneer pulao. बहुत ही Tasty, बहुत ही यमी बनता है। एक एक चावल के दाने में टेस्ट रहता है और ये इतना यमी होता है कि आप इसे ऐसे ही खा जाएंगे। आपको किसी ग्रेवी की, किसी रायते की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। और एक एक दाना अलग बनेगा। इसके सारे सीक्रेट्स मैं आज आपको बताऊंगी। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम करेंगे कि चावलों को भिगो के रखना है। तो चावल ले लिया है एक कप भर के मैंने, इसे तीन से चार बार धो लेंगे और इसमें पानी डाल के इसे फूलने के लिए छोड़ देंगे आधे से पौन घंटे के लिए। और अब एक पैन में ऑयल या फिर थोड़ा सा घी ले लीजिएगा, उसमें डाल लीजिएगा काजू और काजू को हल्का सा फ्राई करके आप साइड में अलग रख लीजिएगा। अब इसी पैन में हमें पनीर फ्राई करना है, तो पनीर डाल लेंगे और इसे हल्का सा चलाते हुए बिल्कुल अच्छा सा कलर आ जाने तक इसे फ्राई कर लेंगे और पनीर को भी निकाल के हम साइड में अलग रख लेंगे। और अब एक गंज में दो टेबल स्पून मैंने घी ले लिया है और इसे मैं छौंक रही हूँ तेज़पत्ता और ज़ीरा से। और यहाँ एक बड़ी प्याज मैंने पतले और लंबे टुकड़ों में काट ली थी और प्याज को बिल्कुल अच्छी तरह से हमें फ्राई कर लेना है अच्छा सा कलर आ जाने तक। इसके बाद इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और लगभग एक कटोरी के करीब मटर और इसे भी अच्छे से भून लेंगे। और अब यहाँ मैंने कुछ गरम मसाले ले लिए हैं, जैसे कि काली मिर्च, लौंग, दालचीनी, छोटी इलायची, बड़ा इलायचा और जावित्री। और इन मसालों को हमें कूट लेना है। जो हमारे पुलाव में एक एक दाने में जो टेस्ट आएगा ना, वो यही गरम मसाला सीक्रेट है। तो कूट के हमें इसमें डाल देना है और इसे अच्छे से चला लेना है। उसके बाद डाल दीजिएगा आप इसमें चावल जो हमने भिगो के रखा था। और अब देखिए चावल को ना हमें दो से तीन मिनट इसमें बिल्कुल अच्छी तरह से भूनना है। बिल्कुल नीचे ना चावल हल्का हल्का लगना चाहिए और आप चम्मच से बिल्कुल खरोच के इसे भूनिएगा। और अब डाल देंगे इसमें पानी। तो मैंने एक कप लिया था चावल, तो डेढ़ कप मैंने इसमें पानी डाल दिया है। अब थोड़ा सा डाल देंगे इसमें हरी मिर्च, डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और एक नींबू का रस डाल देंगे, जिससे जो चावल है ना हमारे वो बहुत खिले खिले बनेंगे। अगर नींबू नहीं है ना आपके पास तो एक चम्मच इसमें दही डाल दीजिएगा। उबाल आने का वेट कीजिएगा। जैसे ही उबाल आ जाएंगे इसमें पनीर और काजू डाल दीजिएगा और कोई हैवी बर्तन इसके ऊपर रख दीजिएगा और इसे कम आंच में 10 से 12 मिनट के लिए हमें पकाना है। और 10 से 12 मिनट जब हो जाएंगे तो इसे चेक कर लेंगे। तो आप एक बार चम्मच से ज़रूर से चेक कर लीजिएगा कि चावल गला है कि नहीं। और आप देखिए जो चावल है हमारा कितना अच्छा बना है, एक एक दाना अलग बना है। तो गाइज़ आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत Tasty बनता है। और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी।